सतगुरु की साजिनबाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. हर सुबह होती शुरू सतगुरु तुम्हारे नाम से, दिन गुजरता शाम होती सतगुरु तुम्हारे नाम से। सतगुरु माता जी, आप जी की कृपा से ये जीवन का सफर बीत रहा है। इसी तरह आप जी अपनी मेहर हर एक जीव के ऊपर बनाए रखना, सभी का जीवन इसी तरह सेवा सिमरन सत्संग करते हुए आप जी के चरणों में रहकर आनंद में बीते, यही आप जी के चरणों में कामना है, प्रार्थना है। स्वीकार करना। हम जितना भी आप जी का शुक्राना करें सच्चे पातशाह, उतना ही थोड़ा है। हाँ, संगत जी कहते हैं कर भला हो भला। जब हम किसी का भला करते हैं तो हमें अपना भला मांगने की जरूरत ही नहीं पड़ती, अपना भला अपने आप ही हो जाता है। इसलिए हम हर पल हर किसी का भला ही सोचें, कभी भी किसी का बुरा ना सोचें। ਕਰ ਸਭ ਦਾ ਭਲਾ ਮੇਰੇ ਦਾਤਾ, ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਤੇਰੇ ਦਰ ਹੋ हर श्वास करते हाँ। जब हम हर पल इसके आगे सबके भले की अरदास करते हैं तो सबके भले में हम भी आ जाते हैं, हमारा भला भी हो जाता है। सतगुरु माता जी के आशीर्वाद से दासी इसी तरह के उपकार भरे विचार रखने जा रही है। विचारों का टॉपिक है परोपकार। आप जी ये विचार प्रवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी कहते हैं, मुंबई से बेंगलोर जा रही ट्रेन में सफर के दौरान टीसी ने सीट के नीचे छिपी युवती से कहा, तुम्हारा टिकट कहाँ है? कांपती हुई लड़की ने कहा, साहब मेरे पास टिकट नहीं है। टीसी ने कहा, तो गाड़ी से उतरो। आगे से एक बहन की आवाज आई कि इसका टिकट मैं दे रही हूँ, जो कि प्रोफेसर थी। उस लड़की ने उस लड़की से पूछा गया कि तुम्हें कहाँ जाना है? आगे से वो लड़की कहती है, मैडम मुझे नहीं पता है कि मैंने कहाँ जाना है। तो वो बहन कहने लगी कि तुम मेरे साथ बेंगलोर चलो। उस बहन ने बेंगलोर तक का टिकट ले लिया और उस लड़की को अपने साथ लेकर चली गई। और फिर उस बहन उषा जी ने उस लड़की से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? आगे से उसने कहा, लड़की ने, मेरा नाम चित्रा है।
बेंगलोर पहुंचकर बहन उषा जी ने चित्रा जी को अपनी जान पहचान की एक स्वयंसेवी संस्था को सौंप दिया और एक अच्छे स्कूल में उसका एडमिशन करवा दिया। जल्द ही बहन उषा जी का ट्रांसफ़र दिल्ली हो गया, जिसके कारण बहन चित्रा जी से उनका कांटेक्ट टूट गया। कभी-कभी केवल फ़ोन पर बात हो जाया करती थी। करीब 20 साल बाद बहन उषा जी को एक लेक्चर के लिए सैन फ्रांसिस्को यूएस से बुलाया गया। लेक्चर के बाद जब वह होटल का बिल देने welcome room पर गई तो पता चला कि पीछे खड़े एक खूबसूरत दंपत्ति ने बिल पे कर दिया था। बहन उषा जी ने कहा कि तुमने मेरा बिल क्यों भरा? आगे से विनम्रतापूर्ण आंसर आया, मैम यह मुंबई से बेंगलोर तक के रेल टिकट के सामने कुछ भी नहीं है। उस बहन उषा जी ने बड़ी हैरानी से पूछा, बड़ी हैरानी से कहा, अरे चित्रा, चित्रा और कोई नहीं बल्कि इन्फोसिस फाउंडेशन की चेयरमैन सुधा मूर्ति थी, जो इन्फोसिस के संस्थापक श्री नारायण मूर्ति की धर्मपत्नी है। यह छोटी सी कहानी उन्हीं की लिखी पुस्तक पर the day I stopped drinking milk से ली गई है। कभी-कभी आपके द्वारा की गई किसी की सहायता किसी का जीवन बदल सकती है। यदि आप जीवन में कुछ कमाना है तो परोपकार करना है, क्योंकि यही वो रास्ता है जो जीवन को सुखी बनाता है। तो इस तरह सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी हर पल हमें यही समझाते हैं, जहाँ पर भी हमें किसी की हेल्प करने का, सेवा करने का मौका मिले तो उस मौके को हमने जाने नहीं देना है, उस मौके का हमने लाभ उठाना है। सतगुरु सच्चा पातशाह हर पल यही समझा रहा है कि जितना भी हो सके हम दूसरों का भला ही करते चले जाए। कहते हैं कि 17 जुलाई 2018 का वह ऐतिहासिक दिन था जब साध संगत के समय साध संगत के सामने sant nirankari mission के सत्य ज्ञान प्रेम की मशाल सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज को सौंप दी गई। जैसे ही सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज ने मस्तक पर तिलक लगाकर यह अनाउंसमेंट की कि आज से सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के सपनों को साकार करेंगे। उसी पल यह अनुभूति हुई कि निरंकार के विधान की सारी शक्तियां सतगुरु माता सुदीक्षा जी में समाहित हो गई हैं। सतगुरु ने जब स्वयं सतगुरु को प्रकट किया, इस अवस्था में निरंकार प्रभु के विधान की सारी दैवी शक्तियों का अपने आप ही उनके अंदर विलय हो गया। ठीक उसी प्रकार जैसे व्यवहारिक जगत में भी होता है, देश के पीएम या सीएम पोस्ट की शपथ लेते ही पूरा प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति की सारी शक्तियों का विलय तुरंत वर्तमान पीएम या सीएम में हो जाता है। हम जानते हैं कि इन शक्तियों का तो निश्चित अक्षेत्र अधिकार होता है, लेकिन जब सतगुरु प्रकट होता है तो यह पूरे ब्रह्मांड की निरंकार की सारी दैवी शक्तियों को संचालित करता है। इसलिए कहा गया है, तीन लोक नौ खंड में गुरु से बड़ा न कोई, करता करे न कर सके जो गुरु करे सो होए। सतगुरु शरीर नहीं होता, यह स्वयं निरंकार ही होता है। सतगुरु निरंकार की सारी शक्तियों को चलाने वाला होता है। निरंकार का विधान सतगुरु की रूहानी कलम से प्रकट होता है। जिस प्रकार कानून की किताब स्वयं ना तो किसी को सजा दे सकती है और ना ही किसी को माफ कर सकती है, बल्कि कानून की किताब जज की कलम से ही चलती है। जज चाहे तो बड़े से बड़े गुनाहगार को माफ कर सकता है, लेकिन यह बात भी ध्यान रहे कि माफ करना जज का विवेक अधिकार है, अपराधी का हक नहीं। इसी प्रकार सतगुरु चाहे तो बड़े से बड़े पापी को माफ कर सकता है, लेकिन यह सतगुरु का विवेक अधिकार है, गुरसिख का हक नहीं। इसी बात को प्रकट करते हुए किसी कवि ने कहा है, बख्श दे ता बख्श दे वरना किसे दा जोर नहीं, हर गुनाह बख्शिश ते लारे हर दफा कीता ना कर। यह बात हमेशा हमारे जहन में रहे कि जिस प्रकार जज न्यायिक प्रक्रिया को क्रियान्वित रूप देता है और उस अवस्था में जज का रंग, रूप, आकार, कद, काठी न्याय देने में रुकावट नहीं बनता। यानी कि जज जो भी फैसला करता है वो सही करता है, उसके फैसले में कोई भी ऐसी बात नहीं होती कि उसने वो फैसला गलत किया है, बल्कि जज की योग्यता व ज्ञान ही उसे सक्षम बनाती है। ठीक उसी प्रकार सतगुरु जब निरंकार के विधान को क्रियान्वित रूप देता है, इस अवस्था में सतगुरु का आकार, रंग, रूप, नर या नारी का होना कहीं रुकावट नहीं बनता, क्योंकि ब्रह्म ज्ञान रूपी परम तत्व ही सतगुरु होता है जो किसी भी घट से प्रकट होकर काम करता है। sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज इस बात को स्पष्ट करते हुए समझाते हैं, सतगुरु देह का नाम नहीं है, सतगुरु होता ज्ञान है। सतगुरु को एक देह समझना भूल है, अज्ञान है। कहते हैं कि भगत हमेशा परम तत्व से जुड़ते हैं और इस निरंकार को ही अपना आधार मानते हैं। सतगुरु के शरीर रूप से जुड़े दुखों सुखों को देखकर वे विचलित नहीं होते। वे कभी भी सतगुरु की शक्ति पर शक नहीं, शंका नहीं करते, शक नहीं करते। अगर हिस्ट्री के पन्नों पर नजर डालें तो पता चलता है कि जब भी संसार में पीर पैगंबर प्रकट हुए, उन्हें संसारिक दुखों व सुखों का सामना करना पड़ा। भाई लक्ष्मण के मूर्छित होने पर भगवान श्री रामचंद्र जी के अंदर भाई के वियोग की पीड़ा देखने को मिली। सीता हरण होने पर भी भगवान श्री राम जी के दिल में जो बेचैनी थी वह भी रामचरित मानस के पन्नों में दर्ज है। संसार में लोग शरीर से जुड़कर अपना आनंद खो बैठते हैं, जबकि ब्रह्मज्ञानी परमात्मा के विराट स्वरूप से जुड़ते हैं। सतगुरु के शरीर में जो ब्रह्म ज्ञान रूपी सत्ता समाई हुई है उससे जुड़ते हैं और भक्ति का आनंद लेते हैं। किंतु परंतु अगर मगर जैसी नेगेटिव थॉट को अपने से दूर रखते हैं। आज वक्त के Satguru mata Sudiksha जी महाराज में निरंकार की सारी दैवी शक्तियां प्रकट हैं। जो शक्तियां और जो ब्रह्म ज्ञान की ज्योति सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज वे सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी में प्रकट थी, उसी ज्ञान की ज्योति को आगे बढ़ा रहे हैं। दातार कृपा करे हम इनके वचनों पर चलकर इनका सम्मान करते हुए इनके आशीर्वादों के पात्र बने। नवयुग का सूरज चढ़ा है संतों, नवयुग का सूरज चढ़ा है संतों।
हर सू उजाला फैला है संतों, नवयुग का सूरज चढ़ा है संतों, हर सू उजाला फैला है संतों। सतगुरु सुदीक्षा जी आ गए हैं, दर्शन हुए मन हर्ष आ गए हैं, आनंद हर सू बरसा है संतों। हर देव जैसी सूरत है इनकी, ममता भरी एक मूरत है इनकी, सुकून सबको मिला है संतों। तिलक सविंदर माँ ने लगाया, सारे मिशन ने है सर झुकाया, सबका मुकद्दर जगा है संतों, हर सु उजाला फैला है संतों। इस तरह सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज वक्त के सतगुरु हम सबके ऊपर अपना मेहर भरा हाथ रखे हुए हैं और इस सत्य के प्रचार में दिन रात लगे हुए हैं और जो भी हमें समझा रहे हैं, हमने इस बात को बड़े ध्यान से सुनना है। पहले श्रवण, फिर चिंतन, फिर मनन करे दिन रैन, आचरण बने हम सबका ऐसा कि हम हर पल इस आनंद में डूबे रहे। दासी से विचार करते हुए बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी दासी को क्षमा करें और सबके सुखों की कामना करते हुए दासी सभी के लिए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन मिलजुल कर करना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.